फ्रेंट 16,000 रुपीज के अंदर बहुत सरे कॉन्फियूसन है मोटरोला उसका मोटरोला वान पावर लॉंच करके बैटा हुआ है जो कि 16,000 रुपीज के अंदर एक बेस्ट एक वैले फर्मानी फोन है और गाइस नोकिया का 6.1 प्लास जो कि काफी अच्छा फौन है 16,000 रुपीज में और गाइस इस दोनों फौन को बेट करने के लिए रियलम्य उसका रियलम्य 2 प्रू लोंच कर दिया जो कि काफी अच्छा फौन है यवी काफी वैले पर्मानी फौन है और गैस इस वीडियो में इसलिए इस तीनो फोनों को कंपेड करूँगा और गैस बताऊंगा इस तीनो फोन जे कौनसा फोन वेले परमाने फोन है कौनसा फोन बेस्ट है अगर इस तीनो फोनों को लेकर आप कंप्यूसर में हो तो गैस ए वीडियो आपके लिए है टेकन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए फ्रिंट्स बात करते हैं तीनों फूंट की डिजाइन की बारे में तो इस मोटरोला वान पावर में आपको बैक साथ में मेटल बॉडि देखने को मिलेगा ऐपको fingerpin sensor dual camera setup देखने को मिल जाएगा और नीच में आपको android one की logo देखने को मिल जाएगा क्यूंकि android 1 में रान करता है front side में आपको एक छोटा सा nose मिलेगा एंड निचे जो chain है वो guys काफी छोटा है तो guys बहुत आच्छा phone है guys बात करते हैं यहाँ पे Nokia 6.1 Plus की तो guys यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा back side में glass back देखने को मिलेगा dual camera setup, fingerprint, sensor देखने को मिल जाएगा काफी कामाल का design है back side में आपको dual color gradient देखने को मिलेगा front side में आपको water drop notch मिलेगा जो की phone की look को एक premium look देता है एंड निचे जो chain है वो गाइस काफी छोटा है एंड गाइस बात करते हैं back side में dual camera setup, fingerprint, sensor back side में आपको देखने को मिल जाएगा गाइस बात करते हैं डिस्प्ले की बार में तो गाइस motorola one power में आपको देखने को मिल जाएगा 6.2 इंच का notch के साथ full HD display देखने को मिलेगा 90 इस्टू 900 वाला होगा Nokia 6.1 plus में आपको देखने को मिल जाएगा 5.8 इंच का full HD display देखने को मिलेगा 90 इस्टू 900 होगा Coining Gorilla Glass Supported भी देखने को मिल जाएगा गाइस बात करते हैं Realme 2 Pro होगा तो गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा 6.3 इंच का full HD display देखने को मिलेगा 90 इस्टू 900 वाला होगा तो काफी अच्छी बात है मैंने यहाँ पे बोला है Dew Drop देखने को मिलेगा जो की एक Premium Look देता है आप कमेंचेसन में जरूर बताना इस तीनो फोन से कॉनसाट डिजाइन आपको बेटा लगा कॉनसाट डिजाइन आपको पसंदे ओ कमेंचेसन में जरूर बताना बात करते हैं तीनो फोन की चिपसेट यानि की परफोमेंस की बार में Nokia 6.1 Plus and Motorola One Power में आपको सेम चिपसेट यानि की Qualcomm Snapdragon 636 चिपसेट देखने को मिलेगा जो की एक Octagon चिपसेट है 1.8 GHz में रान करता है Cryo 260 के साथ GPU है 509 GPU यानि की गेमिंग परफोमेंस आपको ठीक टाक देखने को मिलेगा परफोमें गाइस बात करते हैं यहां पे Realme 2 Pro गा तो गाइस यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा Qualcomm Snapdragon 660 चिपसेट जो काफी पावारफोल चिपसेट है Octagon चिपसेट है 1.8 GHz में रान करता है इसका जो GPU है 512 GPU यानि की गेमिंग पारफोमेंस आपको इस दोनों फोनों से आपको बिटर देखने को मिलेगा Realme 2 Pro में आपको कहला लगता है वो कमिंसेटन में जरू बताना क्यूंकि इसका जो प्रोसेस आ रहे हो काफी पावरफोल प्रोसेस आ रहे है एंड गाइस जो प्राइस है वो भी काफी कम प्राइस में देखने को मिल रहा है GPU भी काफी पावरफोल GPU है आपको कहला लगता है वो कमिंसेटन में जरू बताना बात करते हैं पर कैमेरे की बारे में Nokia 6.1 प्राइब आपको देखने को मिल जाएगा जहाँ पर माडरोला वान पावर में आपको देखने को मिल जाएगा 16 प्लास 5 मेगापिक्सल का डूल अरियर कैमेरा लेकिन गाइस जो 16 मेगापिक्सल सेंसर होगा 1.8 अपाचर के साथ आता है यानि कि लो लाइड में इस दोनों फोन से बेटर क्वालिटी आपको रियल में टू प्रो में देखने को मिलेगा गाइस मैं स्पेसिपिक के सान की हिसाब से बता रहा हूँ गाइस बात करते हैं यहां पर बैटरी की बार में लोगाइस नोक्या 6101 प्लास में पावरफुल बैटी तो नहीं है यहां पर 3000 इमेज की वैटी देखने को मिलेगा साथ ही साथ फास्ट चार्जिंग सापर डेट भी मिलेगा इस बात करते हैं मौर्डोला वान पावर ही तो इस यहां पर 5000 इमेज इस फोन को फास्ट चार्ज करेगा और गाइस बात करते हैं रियल में टू प्रोगा तो गाइस यहां पर देखने को मिल जाएगा 3500 में इसकी वैटरी इस बात करते हैं तिन अपन की स्टोरिक्स की बारे में नोक्या 6.1 प्लास एंट मार्रोला वान पावर में आपको एकी देखने को मिलेगा जो कि 4GB 64GB Realme 2 Pro में आपको 3 variant देखने को मिलेगा जो कि 4GB 64GB 6GB 64GB and 8GB 128GB आप बात करते हैं प्राइस की दो गाइस यहां पर प्राइस में बिल्कुल विट कर जाता है बिल्कुल किल कर दिया साब को Realme 2 Pro क्योंकि इसका जो प्राइस है गाइस 4GB 64GB वाला व 14,000 रूपीज में और गाइस यह बहुत बड़ा काम किया है रियल मिने आपको क्या रखता है वह कमें से सन में जरूबाता ना गाइस बात करते हैं यहां पे जो 6GB 64GB वाला वरियंट 16,000 रूपीज में 8GB 128GB वाला वरियंट आपको यहां पे 18,000 रूपीज में देखने को मिल रहा हूं कि इस दूनों फोन बेकार है ठीक त्या गया बहुत अच्छा फोले लेकिन गईस अगर इस तीनों फोन को कमपेर कर जाए तो तीनों फोन से रियल मी टू परूब इना रहते क्योंकि यह आपको क्या वालकॉम सब्डेगन 660 चिपसे देखने को मिलता है और गाइ इस दूनों से कौनसा फोन फिफार करोगे कौनसा फोन आप खड़े दोगे ओभी कमें चैसन में जरू बाताना और नीचे डिस्क्यूसान में लिंक दिया हूं उहाँ पर खरीद लेना तो चैनल को भी तोड़ा हेल्प हो जाएगा उमीद करता हमको वीडियो पसंद आयोग झाल